अलो स्टुरेंट स्टांडर्ड एट अभी हम एक्सराइज 9.3 स्टार्ट कर रहे तो क्वेशन नमर वन केरी आउट दा मल्टिप्लिकेशन आप एक्सप्रेशन इन इच अप फॉल्वेंग पेर्स तो यहां पर एक मॉनोमेल है और एक बाइनोमेल है तो मॉनोमेल इंटू बा लों का यूज करेंगे ऊके तो कुरेशन मन हम स्टार्ट कर रहे है आइज को क्वेशन मन में क्या दिया है एक्सराइज 9.1 है एक्सराइज 9.1 एक्सी लिएन लिए एक्सराइज 9.1 एम एस्टूब अए faj这 एक्सराइं हें पॉइन नंबर वन एट तो फिर्स्ट वन इस गिवन 4P and Q प्लस R तो यह दुनों का मल्टिप्लाई करना है 4P मल्टिप्लाई Q प्लस R Monomial इंटू बाइनोमिल तो Distributive Law 4P मल्टिप्लाई Q Bracket के बार जो भी है उसको दोनों elements से multiply करेंगे Binomial के दोनों elements से तो 4P को Q से किया और R से भी multiply करना है दोनों को Bracket में रख सकते हैं तो 4P Q प्लस 4PR is answer Okay, then second one is given what? Second one AB and A minus B तो AB multiply A minus B करना है तो Distributive Law use करेंगे तो AB multiply A होगा Write AB को A से और B से दोनों से multiply करेंगे तो A into A तो A square होगा A square B minus AB square Okay, then third one we are doing तो third में दिया, क्या दिया गया है Third is given A plus B and 7 square B square तो A plus B multiply 7 square B square तो BINOMYL को MONOMYL से multiply करना है Right, दोनों equally होते है MONOMYL BINOMYL करो या BINOMYL MONOMYL करो तो A multiply 7 A square B square Right, 7 A square B square को A और B दोनों से करना है multiply और बीच में क्या आएगा? प्लस आएगा Right, Distributive Law में बीच में क्या होता है? प्लस होता है 7 A square B square तो 7 A square और A तो कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा? A cube B square Right, यहाँ पर क्या आएगा? B square आएगा प्लस 7 A square B cube ओके? यहाँ B square है और यहाँ B है तो 2 प्लस 1, 3 पावर देन नमबर 4 4 में क्या दिया गया है? A square minus 9 A square minus 9 और 4 A ओके? अगें, binomial into monomial A square minus 9 into 4 A करना है हमें तो A square into 4 A minus 9 into 4 A 9 multiply 4 A Right, A और 9 थोड़े एक जैसे लग रहे है तो 4 A square और A A cube हो जाएगा? 4 A cube 4 9 to 36 A Okay Then number 5 we are doing तो number 5 में क्या दिया है? Number 5 में दिया है Trinomial दिया है Trinomial into monomial P Q plus Q R plus R P और दुसरा दिया है 0 0 के साथ करना है multiply P Q plus Q R plus R P multiply करना है 0 से तो इसमें हम directly 0 लिख सकते हैं लेकिन ऐसे भी कर सकते हैं हर एक टम को 0 से multiply कर दो P Q into 0 Q R into 0 R P into 0 तो क्या मिलेगा 0 plus 0 plus 0 answer is 0 तो ऐसे हम बता सकते हैं इसको तो इसके बाद question 2 करेंगे नेक्स्ट में प्रूप्ट प्रूप्ट प्रूप्ट